Welcome to Amazing Education Center तो इस वीटियो मैं आपको बताऊ नहीं, यदि आप SSEJ का एक्जाम क्रैक करते हैं तो क्या-क्या फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड कराई जाती है, क्या-क्या बैनिफिट्स होंगे क्या-क्या अलोएंसे आपको मिलेंगे, कैसा आपका लाइफ स्टाइल होगा, क्या आपकी सैलरी होगी एट कौन से डिपार्टमेंट में आपको पोस्टिंग मिल सकती है तो वीडियो काफी साधा इंट्रेस्टिंग है स्टुडेंट्स, बीना स्किप करें वीडियो पूरी देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक और शेयर भी करना तो बीना टाइम वेस्ट के चलिए स्टार्ट करते है फॉस्टि तो इसमें जो ग्रेड पे होता है वो 4200 होता है बेसिक पेस का 35,400 से 1,12,400 तक होता है सैलरी इन हैंड आपकी 44,000 होकी अकोडिंग टू 6th पे मैट्रिक्स इसमें काफी सारे डिपार्टमेंट होते है कोई भी एक डिपार्टमेंट आपको एलोट हो जाता है exam क्रैक करने के बाद तो इसमें CWC होता है Central Water Commission CPWD होता है Central Public Works Department Department of Post होता है and M.E.S होता है Military Engineering Services इसमें काफी सारे अलोँंसेंस आपको मिलते है like house rent आपको मिलेगा आपको dearness allowance मिलेगा आपको traveling allowance मिलेगा आपको medical allowance मिलता है and कुछ special facilities आपको provide कराई जाती है like leaves मिलती है आपको recreational activities मिलती है तो काफी सारी facility आपको इस तरह की provide कराई जाएगी इसमें अगर growth opportunities के बारे में देखा जाएगी तो इसके बाद आपको AE की promotion मिल जाती है 7-8 years बाद and आपको इसके बाद executive engineer के लिए promotion मिल जाता है तो काफी अच्छी इसमें career growth है आपकी अगर इसकी lifestyle के बारे में बात की जाए तो काफी respected job होती है society में काफी respected लजरों से देखा जाता है एक junior engineer को इसकी vacancy भी काफी सारी मिल आती है and इसकी salary भी अच्छी होती है 44,000 काफी अच्छी salary मानी जाती है और यह 6P matrix के according है काफी सारे allowances आपको मिलते है साथी में एक vision होता है society का आपको द्रश्टी जो है आपको काफी change हो जाती है देखने की and आपको जो work करना होता है वो mainly J.E.E. का work होता है measurement का quality control का site पे क्योंकि site की पूरी responsibility J.E. की होती है तो जो contractors होते हैं उनका direct contact J.E.E. के साथ ही होता है तो काफी अच्छी post है काफी respected post है काफी respected इसमें society की नजरू से देखा जाता है इसको तो इस वीडियो में बस इतना ही मिलती हूँ नई वीडियो में नई content के साथ thank you for watching this video